हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप सभी का government exam चैनल पर। IBPS का Notification आ गया है। IBPS PO यानी कि प्रोबेशनरी ऑफिसर और मैनेजमेंट ट्रेनीज के लिए 2022 से 2023 के इस ईयर में। तो ऑनलाइन एग्जामिनेशन फॉर प्रिलिमिनरी और मेन exam का ये प्रोसेस है, प्रोसेस का Notification है। तो देखते हैं इसमें क्या-क्या खास है। तो सबसे पहले बात करते हैं एज की। तो मिनिमम एज है यहाँ पर 20 इयर्स, मैक्सिमम है 30 इयर्स जैसा हर बार होता है। तो जैसे कि जो लोग जॉब वगैरह में हैं, उस जॉब से जॉब करते करते भी अगर आप exam दे रहे हैं तो भी इसमें आप थर्टी इयर्स तक हैं तो आप एलिजिबल रहेंगे। साथ ही में जो रिलैक्सेशन है वो एस सी एस टी के लिए पाँच साल है, ओ बी सी के लिए तीन साल और जो पी डब्ल्यू डी है उसमें दस साल और एक्स सर्विसमैन के लिए यहाँ पर फाइव इयर्स का रिलैक्सेशन दे रखा है। एजुकेशन Qualification की बात करें तो जैसे कि आप जानते हैं कि IBPS में एनी डिग्री एलिजिबल है, तो कोई भी अगर आपके ग्रेजुएशन कंप्लीट है तो इसमें आप एलिजिबल हैं। साथ ही में अगर आप फाइनल ईयर में हैं तो भी आप इसमें एलिजिबल है, लेकिन आपको जो है आपके इंटरव्यू तक आपको जो वैलिड मार्कशीट और डिग्री सर्टिफिकेट ये आपको कंप्लीट करके वहाँ पर आपको सबमिट करना पड़ेगा, तभी आप उसमें अप्लाई कर, कर सकते हैं। बात करें exam की तो exam का स्ट्रक्चर यहाँ पे दे रखा है। प्रिलिमिनरी exam होगी जिसमें इंग्लिश, क्वांटी और रीजनिंग के ऊपर 100 क्वेश्चंस होंगे, जिसमें मैक्सिमम मार्क्स जो होंगे वो भी 100 में होंगे। ठीक है, हर एक सेक्शन में अलग-अलग टाइम स्लॉट दे रखा है, तो इसी टाइम स्लॉट में आपको अलग-अलग सेक्शन जो है कंप्लीट करने पड़ेंगे और इसका कट ऑफ भी जो होगा वो सेक्शनल वाइज होगा, जैसा कि आप जानते ही हैं। उसके साथ जो मेन exam होगी उसमें भी यहाँ पे चार सेक्शन है जो कि ऑब्जेक्टिव होंगे। ठीक है, 45, 40, 35, 30 और जो क्वेश्चंस होंगे जो कि 200 मार्क्स के, के क्वेश्चंस होंगे। ठीक है, इसका भी टाइम स्लॉट यहाँ पर दे रखा है। सभी जो सेक्शन होंगे उसमें सेपरेट टाइम स्लॉट होगा और इसका कट ऑफ भी जो है वो सेपरेट रहेगा। साथ ही में जो फिफ्थ जो सेक्शन है वो है इंग्लिश लैंग्वेज के ऊपर, जिसमें लेटर राइटिंग और एस्से आपको दिया जाएगा। इसके सिर्फ दो ही क्वेश्चंस होंगे, 25 मार्क्स के क्वेश्चंस होंगे। ठीक है, 30 मिनट्स का यहाँ पर टाइम स्लॉट दे रखा है। तो ये जो होगा वो राइटिंग के ऊपर होगा, उसी के ऊपर आपका जो है इसमें कट ऑफ दिया जाएगा। तो यहाँ पे पोस्ट वाइज डिस्ट्रीब्यूशन दे रखा है कि हर एक बैंक में किस किस तरीके से नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं। तो टोटल 11 नंबर ऑफ बैंक्स हैं। ठीक है, आप देख लीजिए आप किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। तो टोटल यहाँ पर 4135 नंबर ऑफ पोस्ट है, तो बहुत ही अच्छी जो वैकेंसीज हैं वो यहाँ पर आ चुकी है। ठीक है, तो 11 बैंक्स है जिसमें से ये इंडियन बैंक है, यहाँ पर इसमें कोई भी पोस्ट अभी तक नहीं दे रखी, तो इसमें भी पोस्ट हो, हो सकते हैं कि वो ऐड हो जाएं। तो लगभग मिनिमम यहाँ पर 4135 नंबर ऑफ पोस्ट तो कंपलसरी है। ठीक है, ठीक है, एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में बात करें तो S C S T P W B D के लिए यहाँ पर 175 रुपीज़ का जो है फ़ी रखी हुई है और साथ ही में ओ बी सी और ओपन कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पर 850 रुपीज़ फ़ी है।
जो पेएबल डेट है वो ट्वेंटी October 2021 से स्टार्ट होगी और एंड होगी यहाँ पर आपको टेंथ नवंबर 21 तक। ऑनलाइन पेमेंट आपको कंप्लीट करनी है इन्हीं 20 दिनों में, तो बहुत ही कम समय है और बहुत ही अच्छी वैकेंसीज़ हैं, तो इस चांस को बिल्कुल ना गंवाएं और ज़रूर इसमें अप्लाई करें। Alright guys, so thank you very much for watching the video. Please like, share and subscribe to the channel. Thank you.